चलिए अब बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे बड़ी खबर के साथ। और बड़ी खबर Rajasthan से आपको बता देते हैं, जहां पर Alwar में 3 मंदिरों पर बुलडोजर चला है। 300 साल पुराने मंदिर पर बुलडोजर चलाया गया है। मूर्ति पर कटर मशीन चलाने से BJP नेता भड़क गए हैं और सरकार की नीयत साफ नहीं है, ये कहना है Satish Poonia का। हिंदुओं की आस्था को ठेस पहुंचाना कांग्रेस का सेकुलरिज्म है, ये कहना है अमित मालविया का। तो अब यहाँ पर इसको राजनीतिक रंग देने की भी कोशिश जो है, या यूं कहें कि इस पर सियासत भी शुरू हो गई है। दरअसल एक 300 साल पुराना मंदिर जो है वो बुलडोजर से ढहा दिया गया है, जमींदोज कर दिया गया है और अब इसके बाद इस पर जो है सियासत गर्म हो गई है। दोनों ही पक्ष एक दूसरे पर इसका आरोप लगा रहे हैं। जहां Satish Poonia कह रहे हैं कि सरकार की नीयत साफ नहीं है, तो वहीं BJP इसका आरोप कांग्रेस पर लगा रही है और कांग्रेस इसका आरोप BJP पर लगा रही है। वहीं विश्व हिंदू परिषद की तरफ से भी जो है इसको लेकर प्रतिक्रिया सामने आई है और विश्व हिंदू परिषद के जो सदस्य हैं वो यहाँ पर विरोध करने के लिए पहुंच गए हैं। इससे पहले हमने देखा था कि करौली में हिंसा भड़की थी और अब इस तरीके की एक और घटना यहाँ पर होने की संभावना, क्योंकि ऐसे ही हालात यहाँ पर बन चुके हैं। 300 साल पुराने मंदिर को Alwar में ढहा दिया गया है, बुलडोजर उस पर चलाया गया है और अवैध अतिक्रमण हटाने की आड़ में ये कहा जा रहा है कि ये बड़ी कार्रवाई की गई है। दरअसल Alwar के राजगढ़ में 3 हिंदू मंदिरों को गिराने का ये पूरा मामला जो है सामने आया है और इसमें ये कहा जा रहा है कि मास्टर प्लान में अतिक्रमण की आड़ में राजगढ़ प्रशासन ने 300 साल पुराने 3 मंदिरों को गिरा दिया गया है और इन मंदिरों में लगी भगवान शिव, हनुमान समेत अन्य देवी देवताओं की मूर्तियों को भी खंडित कर दिया गया है और लोगों की तरफ से इसका विरोध भी किया। हालांकि पुलिस ने बलपूर्वक उनको वहां से हटाया। इस पूरी घटना को लेकर अब जो है इस पर सियासत भी तेज हो गई है और इस पर ज्यादा जानकारी के साथ संवाददाता Alwar से समर गुप्ता हमारे साथ जुड़ गए हैं। समर, जरा पहले तो इस पूरी खबर को लेकर विस्तार से जानकारी दें कि क्या है ये पूरा मामला और इसमें अभी फिलहाल क्या अपडेट सामने आ रहा है, क्योंकि अब कहीं ना कहीं सियासत इस पर शुरू हो गई है, तो किस किस की इस पर क्या प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं, जरा विस्तार से पहले बताएं।
जी, मैं आपको बताना चाहूंगा कि 17 अप्रैल को जो राजगढ़ से जुड़ी हुई नगर पालिका है उसके द्वारा ये पूरा अतिक्रमण हटाए जाने की कार्रवाई की गई। एसडीएम नगर पालिका के थे और साथ ही इस पूरे घटनाक्रम को लेकर जिस तरह स्थानीय जो वहाँ के पार्षद हैं राजगढ़ के जोरीलाल मीणा, उन पर भी आरोप लगे हैं। और जो ये पूरा घटनाक्रम रहा, इसमें जब अतिक्रमण हटाया गया तो वहाँ पर कुछ मंदिर थे और मंदिर से जुड़ी हुई मूर्तियां थी। इस अतिक्रमण हटाए जाने के दौरान जो बुलडोजर चलाया गया उसमें वो क्षतिग्रस्त हो गए। अब इस मुद्दे को लेकर कहीं ना कहीं राजनीति शुरू हो गई है। भाजपा का साफ तौर पे कहना है कि पूरे मामले में औरंगजेब वाली नीति कांग्रेस सरकार अपना रही है। विधायक के खिलाफ यहाँ पर जो हिंदू संगठन से जुड़े हुए ब्रज एक संगठन है उसके द्वारा FIR भी दर्ज कराई गई है राजगढ़ के उनके खिलाफ और जौहरीलाल मीणा जो विधायक हैं, AAO नगर पालिका है, उनके खिलाफ। अब इस मुद्दे को लेकर काफी गहमा गहमी हो गई है और इस बात को लेकर कहीं ना कहीं कांग्रेस इस पूरे मामले में बचाव नजर आ रही है। भाजपा का सीधा आरोप है कि हिंदुओं के खिलाफ अब कांग्रेस सरकार की कहीं ना कहीं ये दूसरी तरह की एक नीति अपनाई जा रही है। जी बताएं।
समर, आपने बताया कि 17 अप्रैल की ये घटना है और अब इस पर जो है इतना हो हल्ला मचना शुरू हो गया है, यूं कहें कि अब इसको इस पर सियासत शुरू हो गई, एक सियासी रंग इसको दिया जाने लगा है।
जी जी बिल्कुल, ये 17 अप्रैल की घटना है। घटना होने के बाद इस बात को लेकर सोशल मीडिया पर सारी फोटो वायरल हुई, वीडियो वायरल हुआ। पहले इसे अतिक्रमण की बात कही गई, लेकिन जब अतिक्रमण हटाए जाने की बात प्रशासन के द्वारा कही गई, लेकिन उसके बाद जब ये वीडियो सामने आए, जिस तरह अतिक्रमण को लेकर पूरा घटनाक्रम रहा, तो उसके बाद ये साफ हो गया कि ये पूरे घटनाक्रम में कहीं ना कहीं किसी तरह की अब राजनीति शुरू हो गई है और इस पूरे मामले में अब इस तरह की सियासत देखी जा रही है। जी बताएं।
यहाँ पर समर, आपसे भी मैं जानना चाहूंगी कि अतिक्रमण कहा जा रहा है कि अतिक्रमण की आड़ में इस मंदिर को गिराया गया है, जरा बताएं जो यहाँ के आसपास के लोग हैं वो क्या कह रहे हैं? क्या इससे पहले यहाँ पर जो भी इस मंदिर को देख रहे हैं उनको किसी प्रकार का कोई नोटिस दिया गया था कि ये अवैध है और इसको गिराया जाएगा?
जी मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस मामले में नगरपालिका द्वारा कई बार इस अतिक्रमण को हटाए जाने की बात भी कही गई थी, लेकिन लोगों का साफ तौर पे कहना है कि जो मंदिर 300 साल या तकरीबन 250 साल पुराना है वो अतिक्रमण कैसे हो सकता है। ये मुद्दा इस पूरे मुख्य घटनाक्रम में देखने को आ रहा है और लोग कह रहे हैं कि अतिक्रमण के नाम पर कहीं ना कहीं उनके मंदिरों को ध्वस्त कर दिया गया है और अगर अतिक्रमण था तो 300 सालों तक फिर क्यों सोता रहा प्रशासन? क्योंकि ये बात अपने आप में बेहद अलग तरीके की नजर आ रही है कि आखिर नगर पालिका ने ये पूरी कार्रवाई की है और जो कहा जा रहा है कि जो वो रास्ता है उसे चौड़ा किया जा रहा था जिससे कि वहां का आवागमन पूर्ण सुचारू रूप से हो सके, लेकिन अब मामले में नया रुख आ गया है और इस मामले पे लेकर अब सियासत शुरू हो गई है कि एक तरफ इसमें कांग्रेस सरकार घिरती भी नजर आ गई है कि अगर अतिक्रमण था तो जिस तरह के जो मंदिर हैं उन पर कहीं ना कहीं बुलडोजर चलाए जाने से पहले पूर्व सावधानी बरती जानी जरूरी थी और जिस तरह मूर्तियां क्षतिग्रस्त हुई हैं उसको लेकर भी कहीं ना कहीं आस्था बहुतों की इससे आहत हो रही है। जी बताएं।
जी, समर गुप्ता बने रहे हमारे साथ। यहाँ पर Alwar से जिला अध्यक्ष कांग्रेस के योगेश मिश्रा हमारे साथ जुड़ गए हैं। योगेश मिश्रा जी नमस्कार, स्वागत है आपका Khabar Fast पर।
नमस्कार प्रीति जी, नमस्कार।
जी, यहाँ Alwar में जो मंदिर गिराया गया है सर, इसको लेकर अब हम देख रहे हैं कि इस पर सियासत शुरू हो गई है। हालांकि आस्था का मुद्दा है तो इसमें लोगों की जो भावना है उसको भी कहीं ना कहीं ठेस पहुंचती है, तो ऐसे में विरोध होता है। लेकिन यहाँ पर क्या इन तमाम चीज़ों को ध्यान में नहीं रखा गया कि अगर ये अवैध अतिक्रमण है या अवैध निर्माण है तो इसको हटाने से पहले यहाँ के लोगों से बात की जाती या इसको कहीं और शिफ्ट किए जाने की बात की जाती, वो सब ना करके डायरेक्ट बुलडोजर चला दिया गया और अब कांग्रेस पर आरोप इसके लग रहे हैं।
प्रीति जी, मैं आपकी बात से 100% सहमत हूँ। बहुत गलत हुआ है, मंदिर टूटा है वो भी गलत हुआ है, वहाँ मकान दुकान टूटी वो भी गलत हुई है। लेकिन मैं आपके संज्ञान में एक बात लाना चाहता हूँ कि राजगढ़ में नगर पालिका में भारतीय जनता पार्टी का बोर्ड है।
जी हम्म
वहाँ के चेयरमैन ने जनरल बॉडी की मीटिंग में, जैसे मेरे संज्ञान में आया है, निर्णय लेकर के और दुर्भावनावश मंदिर को तुड़वाया है और मकानों को तुड़वाया है, दुकानों को तुड़वाया है। हमारे विधायक ने इस चीज का विरोध किया था तो ईओ ने कहा कि साहब नगर पालिका की चेयरमैन जो है उसने निर्णय ले लिया, 85 दुकान और मकान वहां पर तोड़े हैं।
हम्म
और वो चेयरमैन भारतीय जनता पार्टी माननीय योगी जी से मोदी जी से प्रेरित होकर के, जैसे यूपी में मोदी योगी जी बुलडोजर चला रहे ना, ऐसे उन्होंने राजगढ़ में नगर पालिका में भारतीय जनता पार्टी का बोर्ड होते हुए अपने बोर्ड का दुष्प्रभाव एक तरीके से दिखाया और वह मंदिरों पर बुलडोजर चलाया है, लोगों के मकान तोड़े, दुकान तोड़े।
हम्म लेकिन योगेश जी, प्रदेश में सरकार तो आपकी है।
मेरी पूरी बात सुन लीजिए आप।
हम्म
इनको पता जब लगता जब इनका मकान कहीं अतिक्रमण में होता है, इनका कोई तोड़ देता। ये इनके खुद के मकानों पर बुलडोजर क्यों नहीं चलाते भारतीय जनता पार्टी के लोग? राजगढ़ में भारतीय जनता पार्टी का बोर्ड है, राजगढ़ में सरकार भारतीय जनता पार्टी की है, नगर पालिका सर्वे सर्वे संस्था होती है उस शहर की और चेयरमैन उस शहर का प्रथम व्यक्ति होता है और वो भारतीय जनता पार्टी का है। और जनरल बॉडी की मीटिंग में निर्णय लेके और ईओ को ऑर्डर देकर वो भाग गया।
हम्म
ये गलत बात है और मैं भारतीय जनता पार्टी के इस बुलडोजर अभियान की घोर निंदा करता हूँ। पूरी कांग्रेस पार्टी Alwar जिले की इसकी निंदा करती है। और मंदिर जो इन्होंने तोड़ा है, एक तरफ तो राम मंदिर का झूठा मुद्दा उठा के राजीव गांधी जी ने उसके पट खुलवाए थे, नरसिम्हा राव जी के टाइम में मंदिर टूटी थी, मस्जिद टूटी थी।
हम्म हम्म हम्म
एक तरफ तो ये लोग राम मंदिर का बहाना लेकर के देश में सत्ता पर काबिज होना चाहते हैं और राजगढ़ में भारतीय जनता पार्टी का बोर्ड मंदिरों को तोड़कर कांग्रेस सरकार को बदनाम करना चाहते हैं।
हम्म
मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को इसकी लिखित में शिकायत करूंगा और ऐसी भ्रष्ट और ऐसे बुलडोजर चलाने वाले लोगों को, चेयरमैन को बर्खास्त करने की अपील करूंगा। ये हिंदू समाज के साथ इन्होंने घोर अत्याचार किया है और हमारी भावनाओं को।
योगेश जी, ठीक है योगेश जी, यहाँ पर मेरे साथ Alwar से BJP के विधायक जो हैं संजय शर्मा, वो भी जुड़ गए हैं। जरा उनकी क्या प्रतिक्रिया वो हम जान लेते हैं। संजय शर्मा जी नमस्कार, स्वागत है आपका Khabar Fast पर।
जी नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बिल्कुल आपने सुना भी होगा, यहाँ पर हमारे साथ जो हैं इस वक्त योगेश मिश्रा जुड़े हुए हैं, जिला अध्यक्ष हैं कांग्रेस के। उन्होंने सीधा सीधा आरोप आप पर लगा दिया, नगर पालिका में आपका राज है, आप विधायक हैं और जिस तरीके से बाकी राज्यों में BJP शासित राज्यों में हम देख रहे हैं कि बुलडोजर चल रहे हैं, उसी नीति के तहत आपने यहाँ पर बुलडोजर चलवा दिया, ये कहना है उनका।
देखिए, ये मैंने तो योगेश जी ने जो कहा है वो आरोप उन्होंने BJP राजगढ़ का जो बोर्ड है उसके ऊपर लगाया है। मैं Alwar शहर से विधायक हूँ। राजगढ़ नगर पालिका राजगढ़ विधानसभा क्षेत्र में आती है, राजगढ़ लक्ष्मण विधानसभा क्षेत्र में, जहां से माननीय विधायक कांग्रेस के विधायक हैं जौहरी लाल जी मीणा साहब। योगेश जी जो पार्टी के जिलाध्यक्ष हैं वो कृपा करके अपना ज्ञान दुरुस्त कर ले, क्योंकि 14 तारीख को एक वीडियो वायरल हो रही है, उसको जरा देख लें, जिसमें कांग्रेस के माननीय विधायक जौहरी लाल जी मीणा सराय कस्बा, जहां एसडीएम राजगढ़ नगर पालिका ईओ राजगढ़ ने जिस प्रकार बर्बरतापूर्ण तरीके से कार्रवाई करी, मंदिरों को तोड़े, 100 साल पुराना मंदिर है, वहां के पुराने घरों को तोड़ा। 14 अप्रैल को बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जयंती पर वहां एक सभा हुई थी, साथ सराय मोहल्ले में जाकर के वर्तमान विधायक जौहरी लाल जी, जो कांग्रेस पार्टी के विधायक हैं, वरिष्ठ विधायक हैं, उन्होंने जनता के बीच में ये घोषणा करी कि BJP के 34 पार्षद हैं, इंडिपेंडेंट और BJP के मिला के, एक पार्षद कांग्रेस का है। उनका ये दबाव था कि 34 पार्षद मेरे पास आ जाए। नोटिस प्रशासन ने, एसडीएम ने जो जारी किए हैं वो मैंने 24 घंटे के लिए रुकवा दिए हैं। जौहरी लाल जी का ये कहना है 34 पार्षद लेके आप मेरे पास आ जाइए, मैं इस कार्रवाई को पूर्ण रूप से रुकवा दूंगा। ये कहीं ना कहीं राजनीतिक द्वेषतापूर्ण कार्रवाई है, क्योंकि जौहरी लाल जी के सपुत्र खुद एक बलात्कार के मामले में उनके ऊपर आरोप लगे थे।
बताएं, ठीक है संजय जी, जरा मुझे ये बताएं कि आखिर क्योंकि 300 साल पुराना ये मंदिर है, तोड़ने की नौबत अब क्यों आई?
और सराय,
क्या काम यहाँ पर करवाना चाह रहे थे जिस वजह से इसे तोड़ दिया गया? ऐसा भी तो हो सकता था ना कि कहीं और इसको शिफ्ट किया जा सकता था ताकि इस तरीके के हालात ना बने।
अरे मैडम, जो जानकारी, 100 साल पुराना मंदिर है, तोड़ने वाला प्रशासन माननीय अशोक गहलोत जी का, मुख्यमंत्री जी का प्रशासन है। वहां पे विधायक कांग्रेस के विधायक है, वो BJP को पार्षदों को धमका रहे हैं कि 34 के 34 पार्षद कांग्रेस को सदस्यता ग्रहण करें, वरना मैं ध्वस्त वाली कार्रवाई करूंगा। 24 घंटे का अल्टीमेटम वो जनता के बीच में वहां के पार्षदों को और जनता को देते हैं। 24 घंटे में जब जनता उन पार्षदों को लेकर नहीं जाती तो वो एसडीएम को कहकर के कार्रवाई कराते हैं। निश्चित रूप से वहां का विधायक दोषी है, माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी दोषी हैं। और जिस प्रकार का बयान, गैर नैतिकता वाला बयान माननीय हमारे जो जिलाध्यक्ष है कांग्रेस पार्टी के, उनको अपने बयान को लेकर माफी मांगनी चाहिए।
तो बड़ा आरोप आप पर लग रहा है कि आप तो यहाँ पर धौंस दिखा रहे हैं।
उनको कार्रवाई करनी है तो अपने कांग्रेस के विधायक को पार्टी से निकालने की कार्रवाई करें, परस्पर BJP पर आरोप लगाने की बजाय।
ठीक है, आप ठीक है संजय जी, आपने बहुत बड़ा आरोप लगाया, जरा उन्हें सफाई तो देने दीजिए। योगेश जी,
ये हिंदू की बात करते हैं, एक तरफ मंदिर को तुड़वाते हैं, ये गलत बात है।
नहीं, वो तो कह रहे हैं कि आप उन पर दबाव बना रहे हैं कि 34 पार्षद लेकर आ जाइए, नहीं तो ये कार्रवाई।
ईओ ने इनके चेयरमैन के निर्देशन में उस वहां तोड़ फोड़ करवाई है।
योगेश जी, वो तो यहाँ पर
जौहरी लाल जी वहाँ कांग्रेस के विधायक है,
चलवाए, इनके खुद के मकानों पर बुलडोजर चलेगा तब इनको पता लगेगा।
योगेश
जितना लूट सकते हो लूटो, जो जनता कांग्रेस के साथ नहीं है उनके मकान तोड़वा दो, उनके मंदिर तोड़वा दो। और दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति यह है कि कांग्रेस के जिलाध्यक्ष खुद स्वीकार कर रहे हैं, कांग्रेस के जिलाध्यक्ष खुद स्वीकार कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री
देखिए, ऐसे एक साथ मत बोलिए।
नहीं हो तो मैं कांग्रेस पार्टी के इसको दोष मान लूंगा, और अगर ये हो तो संजय शर्मा जी आज ही अपनी गलती स्वीकार करें और सबसे माफी मांगे पूरे हिंदू समाज से।
लेकिन योगेश मिश्रा जी, सरकार तो कांग्रेस की है प्रदेश में।
सरकार से कोई मतलब नहीं है, राजगढ़ में सरकार BJP की है, नगर पालिका सर्वोच्च संस्था है राजगढ़ की। और
कांग्रेस के विधायक से इस्तीफा तो ले लो जिसका बेटा बलात्कार के आरोप में गिरफ्तार होने की तैयारी कर रहा है और उसको भी अशोक गहलोत जी बचाने का प्रयास कर रहे हैं।
दिखती है और वहां पर राजगढ़ में नगर पालिका बोर्ड भी चलती है, उसी ने निर्णय लिया इसको दुकानों को और मंदिरों को तो और मकानों को तोड़ने का।
संजय जी दूसरे मुद्दे पर मत जाइए, इस पर बात करिए।
ये हिंदुओं की भावनाओं को भड़काने के लिए इन्होंने मंदिर तोड़वा दिए और अब हिंदुओं की सिंपैथी लेना चाहते हैं। दोनों चीज इनकी नहीं चलेगी।
अरे योगेश मिश्रा जी, Rajasthan में सरकार आपकी है।
इनको हिंदू समाज अब इनकी गंदी पॉलिटिक्स समझ गया है।
राजगढ़ लक्ष्मणगढ़ से विधायक कांग्रेस के हैं, जौहरीलाल जी मीणा सीनियर विधायक है और वो
भैया विधायक से मतलब नहीं है, चेयरमैन वहां भारतीय जनता पार्टी का है। संजय जी अपने आप को दुरुस्त करो।
वीडियो वायरल हो रही है।
और
आप कृपा करके
नहीं तो
चेयरमैन ने जनरल
वीडियो देख लो
एक
बॉडी की मीटिंग में निर्णय लिया तोड़ने का और निर्णय लेकर के भागा वहां से राजगढ़ से और ईओ को पाबंद कर गया।
जिसमें कांग्रेस के विधायक धमका रहे हैं पार्षदों को और जनता को कि 24 घंटे के अंदर कांग्रेस ज्वाइन करो।
ये नहीं चलेगी दोहरी राजनीति।
देखिए, ऐसे एक साथ मत बोलिए, एक एक करके बोलिए ताकि मैं भी सुन पाऊं कि
हिंदू समाज की भावनाओं को आपने ठेस पहुंचाई है, आप अपनी गलती स्वीकार करिए। आप जनरल बॉडी के निर्णय कॉपी निकलवा लो, नहीं तो मैं आपको कल निकलवा के दे दूंगा और पढ़ के अपने आप को दुरुस्त कर लो। आपने योगी जी से प्रेरित होकर जो मंदिर पर बुलडोजर चलाया ना, ये बहुत गलत किया है। इससे हिंदू समाज आहत हुआ है और जिला कांग्रेस कमेटी Alwar, सारी कांग्रेस पार्टी आपके इस कृत्य की घोर निंदा करती है।
तो यहाँ पर दोनों ही आप एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं, कोई मानने को तैयार ही नहीं, कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है।
अरे मैडम प्रीति जी, आप तो समझदार है, आरोप की बात ही नहीं है।
खुद ही आप इस तरीके से यहाँ पर
इन्होंने आप नगर पालिका ने या अतिक्रमण नगर पालिका ने हटवाया, नगर पालिका बोर्ड भारतीय जनता पार्टी का है, उन्होंने जनरल बॉडी की मीटिंग में निर्णय लिया है।
ये आपका विधायक नहीं, एसडीएम ने हटाया है, आपके एसडीएम ने हटाया है। राजगढ़ लक्ष्मणगढ़ के केशव मीणा जो राजगढ़ के एसडीएम उन्होंने हटाया है, आपके ईओ ने हटाया है, मुख्यमंत्री के अधीन है।
ये अपने आप को दुरुस्त करें, फालतू एक दूसरे पर एलिगेशन लगा दे। आप डॉक्यूमेंट्री प्रूफ देखिए, इनके चेयरमैन ने तोड़वाया मंदिर, भारतीय जनता पार्टी के चेयरमैन ने तोड़वाया।
कांग्रेस का विधायक जौहरीलाल आपका है। यदि नहीं है तो आप बताइए आपका विधायक नहीं है क्या? आप उस वीडियो को देखो, क्या आपका विधायक उसमें 34 पार्षदों को लाने की बात आम जनता से नहीं कह रहा क्या?
कांग्रेस पार्टी कैसे बदनाम कर देंगे आप? कांग्रेस पार्टी ने तो राम मंदिर के दरवाजे राजीव गांधी के टाइम पे खुलवाए थे, लेकिन हम आप लोगों की तरह झूठा आडंबर रच के और प्रचार प्रसार नहीं करते।
क्या आपका विधायक उनको कांग्रेस ज्वाइन कराने की बात नहीं कह रहा क्या? आप इस प्रकार के झूठे आरोप लगा करके Rajasthan की जनता को, राजगढ़ की जनता को गुमराह नहीं कर सकते। आपको नैतिक जिम्मेवारी लेनी चाहिए, आपको अपने मुख्य विधायक को पद से बर्खास्त करना चाहिए। और मैं तो एक मांग मुख्यमंत्री जी से भी करना चाहूंगा, जिस प्रकार से आपने मंदिर तोड़े, Rajasthan की जनता की भावनाओं को आहत किया है, Rajasthan के मुख्यमंत्री महोदय को भी इस्तीफा देना चाहिए, क्योंकि गृह मंत्रालय भी आपके पास है।
नहीं तो इस तरीके से इसको अब ठीक है, अगर मंदिर टूट गया लोगों को समझाने की बजाय इस तरीके से एक दूसरे पर आरोप मंड रहे हैं, हालात तो वैसे ही बेकाबू होंगे ना।
गृह मंत्रालय
अब यहाँ पर आपको अपने आप एक अच्छे पद पर हैं, एक बड़े पद पर, एक मर्यादा का यहाँ पर थोड़ा ख्याल रखिए, जो एक जिम्मेदारी आपकी है कि अब लोगों को इसके प्रति समझाइए ना, ताकि इसको धार्मिक रंग, धार्मिक रूप ना दिया जाए, सियासत इस पर ना हो यहाँ पर, क्योंकि कोई भी मानने को तैयार नहीं हो रहा है।
प्रीति जी, ये डबल गेम नहीं चलेगा। आप उसकी कॉपी निकलवाइए, वो बोर्ड किसका है? और नगर पालिका ने हटाया अतिक्रमण, नगर पालिका में बोर्ड भारतीय जनता पार्टी का है।
कांग्रेस के जिला अध्यक्ष जी, कांग्रेस के जिला अध्यक्ष जी, आप वो वीडियो ही देख लो ना, जौहरीलाल जिसमें धमका रहा है वहां की जनता को, वो वीडियो देख लो ना, वीडियो वायरल हो रही है, वीडियो वायरल हो रही है, जनता उस विधायक का विरोध कर रही है, उसके विरोध स्वरूप उन्होंने इस कार्रवाई को अंजाम दिया है।
संजय जी, वीडियो से काम नहीं चलेगा, ऑथेंटिक प्रमाणित बात करिए। तो तुम्हारा झूठा जो आडंबर है ना उसको बंद करिए, वीडियो देख लो, फलाना देख लो, कागज डॉक्यूमेंट्री प्रूफ पे बात करिए आप।
बेटे के ऊपर बलात्कार का आरोप लगाया जौहरीलाल के ऊपर, उसको बचाने के लिए आप सहित कांग्रेस की पूरी सरकार लग गई, और आज जिस प्रकार से मारने पड़ा कि उस बेटे को भी क्लीन चिट दे रहे हो आप।
भारतीय जनता पार्टी के बोर्ड ने तुड़वाया है मंदिर, भारतीय जनता पार्टी के चेयरमैन ने मंदिर तुड़वाया है। आपको गलती स्वीकार करनी पड़ेगी, नहीं तो राजगढ़ की जनता, Alwar जिले की जनता, Rajasthan की जनता
दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है। आपका विधायक का बेटा बलात्कार
संजय जी,
आपको कभी माफ नहीं करेगी।
करे, आपका विधायक और
आपने 300 साल पुराने मंदिर को तोड़वा दिया, भाषणबाजी और कर रहे हो मीडिया के सामने।
संजय जी, अगर ये अवैध अतिक्रमण, ये अतिक्रमण था, अगर ये अतिक्रमण था तो अभी संज्ञान इस पर लिया गया, जब बाकी जगहों पर चल रहा है, अगर इस टाइमिंग पे होगा तो कहीं ना कहीं आरोप तो लगेंगे ही ना।
जिला अध्यक्ष जी, नैतिक जिम्मेवारी आपकी भी बनती है। आप एक बार उस वीडियो को देखिए जिसमें कांग्रेस के विधायक बार बार धमका रहे हैं, 34 पार्षदों को कांग्रेस ज्वाइन कराने की बात कह रहे हैं, नोटिसों को 24 घंटे रोकने की बात कह रहे हैं, उसके बाद कार्रवाई करने की बात कह रहे हैं। निश्चित रूप से इसमें कांग्रेस के विधायक का पूरा पूरा हाथ है, उनका पुराना भी यही तरीका रहा है। और कांग्रेस के जो वर्तमान में हमारे Alwar जिले में विधायक है या जो निर्दलीय विधायक है जिनका संरक्षण अशोक गहलोत जी को है, उनके खिलाफ कोई भी व्यक्ति व्हाट्सएप पे या सोशल मीडिया पे एक शब्द लिख देता है तो उनको थाने में बुलाकर इनकी पिटाई करवाई जाती है और उसका जवाब माननीय जिलाध्यक्ष जी को देना चाहिए, क्योंकि उन सब विधायकों का नेतृत्व आप जिलाध्यक्ष जी कर रहे हैं।
योगेश जी, सरकार तो आपकी है ना, नगर निगम इतना बड़ा हो जाएगा कि सरकार से ऊपर जाकर जो है एक इतनी बड़ी कार्रवाई कर देगा।
भारतीय जनता पार्टी की चेयरमैन ने जनरल बॉडी की मीटिंग में निर्णय लेकर के मंदिर तोड़वाया है। हिंदुओं की भावनाओं को ठेस पहुंचाई है, इसका खामियाजा इनको भुगतना पड़ेगा और ये वोटों की राजनीति करके।
ठीक है, मेरे पास ठीक है, यहाँ रोकना चाहूंगी। मेरे साथ मेरे रिपोर्टर भी हैं, जरा उनसे मैं जान लेती हूँ कि आखिर क्या कुछ जमीनी धरातल पर क्या हकीकत है। समर, जरा बताएं, आप दोनों को सुन रहे हैं, दोनों एक दूसरे पर इसका आरोप मंड रहे हैं, कोई भी यहाँ पर अपनी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है कि ये बड़ी कार्रवाई आखिर अगर की भी गई तो किस मजबूरी में की गई, और हो सकता था इसको दूसरी जगह भी शिफ्ट कराया जा सकता था ताकि माहौल ना बिगड़े, किसी की भावनाओं को ठेस ना पहुंचे, लेकिन जिस तरीके से कार्रवाई कर दी गई और अब कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। जरा बताएं इसको लेकर आपके पास कोई जानकारी है तो, क्योंकि यहाँ पर कांग्रेस BJP वाले कह रहे हैं कि दबाव बनाया जा रहा है, पार्षद लेकर आए नहीं तो नोटिस रुकवाने की बात कही जा रही है, और उसके बाद अगर नहीं लेकर आए तो ये कार्रवाई भी कर दी गई।
जी, सबसे अहम बात यही है कि आरोप प्रत्यारोप का दौर दोनों पार्टियों की तरफ से चल रहा है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल अब भी खड़ा है कि अगर अतिक्रमण हटाना था, रास्ते को चौड़ा करना था, तो क्या धार्मिक स्थलों को अन्यत्र स्थानांतरित करने की कार्रवाई पूर्व नहीं की जा सकती थी? लेकिन मामले के हालातों को समझते हुए नगरपालिका जो जिम्मेदार बताई जा रही है कांग्रेस की तरफ से और जो भाजपा कह रही है कि सरकार जो जिम्मेदार है, दोनों को इस बात का संज्ञान लेना चाहिए था कि अगर हालात बिगड़ने की स्थिति है तो कार्रवाई से पूर्व इस बात का निश्चित तौर पर तय होना चाहिए था कि किसी की धार्मिक भावना आहत नहीं हो, धार्मिक स्थलों के साथ इस तरह की छेड़छाड़ नहीं हो, और मामला अगर कहीं ना कहीं विवादास्पद हुआ है तो उसे संभालने की बजाय अब मामले को बिगाड़ने की हर तरफ से कार्रवाई हो रही है, जो बेहद चिंता का विषय है। क्योंकि धार्मिक जिस तरह के हालात बन रहे हैं और जिस तरह का विवाद जन्म ले रहा है, ये भविष्य क्या तय करेगा ये भी बेहद हो सकता है कि सोचने का विषय पार्टियों के लिए ना हो, लेकिन आम जनता के लिए बेहद सोचने का विषय है। क्योंकि हालात से सबसे ज्यादा किसी को सामना करना पड़ता है तो आम जनता को करना पड़ता है। राजनीतिक पार्टियां एक दूसरे पर आरोप लगा देती हैं, अपना पल्ला झाड़ लेती हैं, लेकिन जो अतिक्रमण के चलते जो कार्रवाई हुई।
बिल्कुल, उनको केवल सियासत से मतलब है, उन्हें किसी की भावनाओं से और किस तरीके के हालात बनेंगे उससे मतलब नहीं है, ये हम अक्सर देखते हैं। लेकिन यहाँ पर उम्मीद हम करते हैं कि दोनों ही दल जो हैं जिम्मेदाराना तरीके से इस मामले को जो है वो देखें, उसको सुलझाएं, ताकि किसी प्रकार से हालात जो हैं बेकाबू ना हो और इस मंदिर को कहीं और शिफ्ट करने पर भी विचार किया जा सकता है, तब जाके जो है हालांकि अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है और उम्मीद करते हैं कि लोग भी जो है इसमें समझदारी से काम लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया समर गुप्ता हमारे साथ जुड़ने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों ही नेताओं का हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमारे साथ बातचीत में शामिल होने के लिए। तो Rajasthan का ये मामला है जहां पर एक मंदिर को बुलडोजर के जरिए जो है ढहा दिया गया है और अब इस पर कहीं ना कहीं जो है सियासत शुरू हो गई है। BJP इसके लिए कांग्रेस को जिम्मेदार ठहरा रही है, जबकि कांग्रेस इसके लिए BJP को जिम्मेदार ठहरा रही है। चलिए फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।
आप देख रहे हैं Khabar Fast, तेज खबर, पैनी नजर।